मैं इस वक्त Lebanon के सबसे बड़े नाइट क्लब में हूँ। ये Lebanon का सबसे बड़ा नाइट क्लब था स्काई बार, लेकिन ये अब रिलीफ कैंप में तब्दील हुआ है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वो लोग हैं जो डिस्प्लेस हुए हैं। तकरीबन 15 लाख लोग अभी तक बेघर हुए हैं Lebanon में। सबसे बड़ा नाइट क्लब अब आप देख सकते हैं किस तरीके से अब शेल्टर होम में तब्दील हुआ है। यहाँ पे अब उन लोगों का शेल्टर है जो मुख्तलिफ़ इलाकों में बेघर हो गए हैं, चाहे वो साउथ Lebanon हो, बेरूत के कुछ इलाके हों, दहाई के कुछ इलाके हों। यहाँ पर महिलाएं भी हैं, मर्द भी हैं, बच्चे भी हैं। तो ये अब हालत है इस स्काई बार की और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरीके के हालात अब Lebanon में बन रहे हैं। यहाँ पे लोग आए रोज़ बेघर हो रहे हैं और उनकी तादाद रोज़ बढ़ रही है। अभी तक करीब 2500 लोगों की मौत हुई है, 12,000 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए हैं और तकरीबन 15 लाख लोग अभी तक बेघर हुए हैं और जो अलग अलग अब रिलीफ कैंप्स में रह रहे हैं। तो ये जो पूरा एरिया आप देख रहे हैं किस तरीके से अब नाइट क्लब भी, जो सबसे बड़ा नाइट क्लब बताया जा रहा है Lebanon का है स्काई बार, और ये अब स्काई बार में पनाह लिए हुए हैं वो लोग जो यहाँ पे बेघर हुए हैं। तो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ एक्सक्लूसिव विजुअल्स आज के कि किस तरीके के हालात हैं यहाँ पे Lebanon में। जंग की वजह से क्या कुछ होता है, जंग की वजह से क्या तबाही होती है। जो लोग बेघर हुए हैं वो अब यहाँ पे आ रहे हैं रहने के लिए, यानी अब यहाँ पे ये एक शेल्टर बन गया है, एक रिलीफ कैंप बन गया है जहाँ पे लोगों को रखा गया है। लोग यहाँ पे अब रात को भी रहते हैं, दिन को भी रहते हैं और ख़ास तौर से बच्चों की एक बड़ी तादाद मुतासिर हुई है। आप देख सकते हैं किस तरीके से नीचे बैठे हैं यहाँ पे बच्चे, क्योंकि अब उनके घर या तो बर्बाद हुए हैं या उनके घरों में अब बमबारी इर्द गिर्द हुई है, तो उस वजह से अब वो बेघर हुए हैं। बहुत जगहों पे अब रिलीफ कैंप्स कायम किए जा रहे हैं क्योंकि बहुत बड़ी।